नमस्कार दोस्तों, मैं विजेंद्र और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel BK TECH, जिसमें आपका स्वागत है। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है इरेजर टूल। दोस्तों फोटोशॉप में इरेजर टूल का यूज कैसे किया जाता है, तो इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे इरेजर टूल का यूज़। तो उससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और राइट साइड में बेल आइकन वाला बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम फ़ोटो ओपन कर लेते हैं जिस पे हमें इरेजर टूल का यूज करके देखना है, सीखना है। तो इसको हम, ये फ़ोटो हमारी, इसको हम ओपन कर लेते हैं। दोस्तों उससे पहले इसको हम एक, इसका यहाँ से राइट क्लिक कर एक डुप्लीकेट फ़ोटो बना लेते हैं ताकि यह फ़ोटो हमारी सुरक्षित रहे और हम इसके डुप्लीकेट पर काम करेंगे। तो इसको हम ओरिजिनल फ़ोटो को क्लोज कर देते हैं। इसको दोस्तों मैक्सिमाइज कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ से हमारा लेयर है, इस यहाँ से हम एक डुप्लीकेट इसका लेयर बना लेते हैं। यहाँ से राइट क्लिक करके डुप्लीकेट लेयर या कंट्रोल जे की मदद से भी आप डुप्लीकेट लेयर बना सकते हैं। तो इसको हम बैकग्राउंड में यूज करेंगे। इसका बैकग्राउंड यहाँ से यहाँ से यहाँ से बैकग्राउंड सेट कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे कोई सा एक बैकग्राउंड दे देते हैं रेड। इसमें हम बैकग्राउंड भी बदलना आपको बताएंगे। तो यहाँ से हम कंट्रोल डेल की मदद से यहाँ से इसका बैकग्राउंड रेड कर देते हैं। अब दोस्तों आते हैं इस वाले लेयर पर। तो इस पर हमें इरेज टूल का यूज करना है। तो यहाँ से हम इरेजर टूल ले लेंगे या शॉर्टकट की बटन ई से प्रेस करके भी इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे हमें प्रॉपर्टीज़ बार में देख लें, इसके प्रॉपर्टीज़ बार में मास्टर डाई मीटर का ऑप्शन मिलेगा और इसमें हम ब्रश सेलेक्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो यहाँ से हम सौ सेलेक्ट कर लेते हैं, हंड्रेड सेलेक्ट कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे मोड का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे टाइप मिलेगा ब्रश। तो इसमें ब्रश टाइप करिए या पेंसिल टाइप करिए या ब्लॉक टाइप करिए। तो इसमें तीन ऑप्शन हैं, तो अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ से ऑपेसिटी का ऑप्शन है और फ्लो का, तो इन दोनों ऑप्शन का यूज भी अपने रिक्वायर के हिसाब से आप कर सकते हैं। तो दोस्तों इस पर हम चलिए इरेजर टूल का यूज करके देखते हैं। तो दोस्तों इससे पहले बता दें दोस्तों, यह टूल किसी भी लेयर को इरेज करने के काम आता है और राइट क्लिक की मदद से इसका डायमीटर यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको हम इसका बैक बैकग्राउंड इरेज करते हैं ऑब्जेक्ट को। तो जिस चीज़ को भी हमें इरेज करना है बस हमें इसको इस तरह से ड्रैग करना है क्लिक करके। तो हम इस पर कोई सा भी ऑब्जेक्ट इससे हम इरेजर टूल की मदद से डिलीट कर सकते हैं। इसमें फ़ोटो को भी हम डिलीट कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये है इरेजर टूल का यूज। अब चलिए दोस्तों सीखते हैं हम बैकग्राउंड इरेजर टूल का यूज। तो दोस्तों बैकग्राउंड इरेजर टूल को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों इसमें हम इसके प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं। तो इसमें ब्रश का ऑप्शन मिलेगा, ब्रश का ऑप्शन मिलेगा। इसमें डायमीटर से ब्रश को छोटा बड़ा कर सकते हैं और ब्रश की यहाँ से हार्डनेस को भी घटा बढ़ा सकते हैं अपने हिसाब से और स्पेसिंग को भी। और दोस्तों यहाँ पे लिमिट का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे है डिसकंटिगस, कंटिगस और फाइंड एड्स। और यहाँ से देखेंगे तो टॉलरेंस भी आपको मिल जाएगा, तो इसको भी अपने हिसाब से टॉलरेंस घटा बढ़ा सकते हैं। और यहाँ से सैम्पलिंग में बैकग्राउंड, सैम्पलिंग में कॉन्टीन्यूअस वंस और बैकग्राउंड वास, तो इसको हम सब यूज करके देखेंगे अभी। तो चलिए हम यहाँ से कॉन्टीन्यूअस कर लेते हैं और यहाँ से भी कॉन्टीगस कर लेते हैं। अब दोस्तों देखिए इसको हमने सेलेक्ट कर लिया तो हमारा इस तरह से कर्सर है। तो इस तरह से कर्सर है, इसमें जो प्लस का निशान है इसको फ़ोटो के ऊपर रख के चलाना है इस तरह से। दोस्तों इसके बारे में हम आपको बता दें कि यह एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टूल है और यह एक कलर या एक जैसे मिलते जुलते कलर को लेकर लेयर को इरेज करता है। ज़्यादातर इसका यूज बैकग्राउंड इरेज करने में किया जाता है। देखिए दोस्तों इस तरह से हम इरेजर टूल की मदद से बैकग्राउंड को रिमूव करते हैं। बस हमें ध्यान रखना है कि कंटिन्यूअस के ऑप्शन में इसको जो प्लस का निशान है इसमें कर्सर पे, इसको ऊपर ही रखकर चलाना है। अगर इसको आप फ़ोटो पर चढ़ाएंगे तो ये फ़ोटो को भी रिमूव कर देगा। तो हमें फ़ोटो पर रखकर नहीं चलाना है, इसको जो प्लस का निशान है इसको बैकग्राउंड पर ही चलाना है। देखिए दोस्तों कितनी सफाई से हमारा बैकग्राउंड फ़ोटो पे चढ़ गया। दोस्तों मैं थोड़ा जल्दी जल्दी चला रहा हूँ, वीडियो लंबी ना होने पाए इसलिए थोड़ा सा जल्दी जल्दी कर रहा हूँ, आप थोड़ा सा अच्छे से करिएगा। तो दोस्तों इस तरह से भी आप बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं। दोस्तों आप थोड़ा सा बारीकी से अच्छे से चलाइएगा। अब दोस्तों इसमें इसको हम कंट्रोल आल्ट जेड की मदद से अंडो कर देते हैं। दोस्तों अब आते हैं वंस वाले ऑप्शन पर, इस पर क्लिक करते हैं। तो दोस्तों इसमें हम आपको बता दें यह एक बार ही कलर को सिलेक्ट करता है और उसी कलर को रिमूव करता है। दोस्तों इसमें हमें दोबारा क्लिक नहीं करना है, एक बार जिस कलर को हम सेलेक्ट कर लेते हैं बस इसको ड्रैग करके इस तरह से चलाते रहते हैं। अगर हमने दोबारा कहीं पे क्लिक किया तो यह उस कलर को ले लेगा। जैसे इस पे हमने दोबारा क्लिक किया तो यह हमारे फ़ोटो को भी रिमूव कर दे रहा है। तो हमें केवल एक बार सेलेक्ट करना है कलर को और जिस कलर को इरेज करना है सेलेक्ट करना है और उसको ड्रैग करके इस तरह से चलाना है। तो देखिए दोस्तों हमारा बैकग्राउंड कितने अच्छे से रिमूव हो रहा है, या फ़ोटो पर भी चढ़ जा रहा है तो भी कुछ नहीं हो रहा है क्योंकि हमने एक बार इसको एक कलर को सिलेक्ट कर लिया है। दोस्तों जो ये फ़ोटो पे हल्का सा आ रहा है रेड रेड थोड़ा सा, तो इसको यहाँ हम टॉलरेंस घटा के करेंगे तो ये हमारा जो रेड है ये नहीं आएगा। तो दोस्तों अब इसमें तीसरा ऑप्शन देखते हैं बैकग्राउंड स्वॉच का। तो इसका यूज करके देखते हैं। तो इसको हम कंट्रोल आल्ट जेड की मदद से इसको अंडो कर देते हैं। अब हम इस पर बैकग्राउंड स्वॉच का ऑप्शन यूज करते हैं। तो इसमें क्या होता है कि हम फोरग्राउंड सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ से जिस कलर को हमें रिमूव करना है, ये पेंसिल की मदद से पेंसिल इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं कलर को, जिस कलर को रिमूव करना है, और यहाँ से ओके कर देते हैं। अब दोस्तों क्या होगा इसमें कि यह हमारा जो फोरग्राउंड में हमने सेलेक्ट किया है कलर, या उसी कलर को इरेज करेगा, बाकी किसी भी कलर को इरेज नहीं करेगा। आप फोटो पे ले जाइए या कहीं पे भी ले जाइए, या किसी को नहीं इरेज करेगा, केवल जिस कलर को हमने फोरग्राउंड में सेलेक्ट कर रखा है या उसी कलर को रिमूव करेगा। तो यह भी एक अच्छा ऑप्शन है बैकग्राउंड रिमूव करने का। देखिए दोस्तों कितने अच्छे से ये हमारा बैकग्राउंड को इरेज कर रहा है। तो इस तरह से आप भी यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा बैकग्राउंड इरेजर टूल का यूज। दोस्तों चलिए हम अगले टूल का यूज करके देखते हैं, मैजिक इरेजर टूल का यूज करते हैं। तो इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और इसको पहले हम कंट्रोल आल्ट जेड की मदद से फ़ोटो को अंडो कर लेते हैं और इस पर मैजिक इरेजर टूल का यूज करके देखते हैं।
तो दोस्तों इसके बारे में हम आपको बता दें, दोस्तों यह टूल मैजिक वांड टूल की तरह काम करता है। यह सिंगल कलर या सेम कलर मिलते जुलते कलर को सिलेक्ट करता है, उसको एक क्लिक, सिंगल क्लिक पर रिमूव कर देता है। जैसे हमारा एक कलर है बैकग्राउंड, इसको हम यहाँ से ऑप्सिटी थोड़ा सा बढ़ा देते हैं और टॉलरेंस भी थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, साठ कर देते हैं और एक क्लिक करते हैं तो ये हमारा बैकग्राउंड एक क्लिक में रिमूव। तो दोस्तों यह एकदम बिल्कुल मैजिक वांड टूल की तरह काम करता है। तो दोस्तों यह था हमारा इरेजर टूल का यूज और बैकग्राउंड इरेजर टूल और मैजिक इरेजर टूल का यूज। तो दोस्तों इस तरह से आप भी इन तीनों टूल का यूज करके बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।